अब हम 8.1 एकसर यह के बाद वाला पॉर्संट जो है वह कर रहे हैं फांडिन दे इंक्रीज और डिक्रीज परसंट रहे इंक्रीज परसंट कितना है यह जा टिक्रीज परसंट कितना है वह कैसे फैंड गते वह फर्स्ट है 25% off on mark price तो mark price है उसको पर 25% off कितना होगा second 10% hike in price of petrol अगर petrol में 10% बढ़ता है तो कितना होगा then example number 2 है the price of scooter was rupees 34,000 last year it has increased by 20% this year what is the price now right to 20% of 34,000 करेंगे हम 20% बढ़ रहा है right तो 20% कि अगर कि अगर कि 34,000 करेंगे तो क्या मिलेगा में 20 इन्टो 34,000 बाइ हंड्रेड जीरो जीरो कट तो कितना होगा 6,800 तो अभी इतना बढ़ रहा है तो 34,000 इंक्रीज़ पाइस कितनी होगी इंक्रीज़ प्राइस जो औरिजनल प्राइस है उसमें ये एड़ कर देंगे 34,000 प्लस 6,800 तो कितना होगा 408 0000 रूपीज राइड और इसको अगर बाइं युनिटरी मेथड करेंगे तो तुनिता यूज़ दे युनिटरी मेथड 20% इंक्रीज़ निस हंट्रेड इंक्रीज़ तो रूपीज रूपीज इंक्रीज ने रूपंटेट प्राइज होगा कि यसज़र इन ऊक्रीज़स एन मन जानुक्षा इंक्रीस प्राइस तो क्या करेंगे क्रोस मुल्टिप्लाइब हो गई 34,000 इंटू 120 by 100 तो 00 काट हो जाएगा राइट अभी इसको मुल्टिप्लाइब करेंगे तो 408 00 यह आंसर हमें मिल जाएगा राइट यह हमरा आंसर है 34 इंटू 12 करेंगे 34 इंटू 12 तो 4 तूजा 8 3 तूजा 6 6 प्लस 4 तूजा 8 4 बन जा और 3 तूजा करना है 4 बन जा एंड 3 तूजा राइट तो 6 प्लस 4 10 होगा और 1 साइड पर 3 बन जा 3 प्लस 1 408 और 00 पीछे लगा देने हैं क्योंकि यहाँ पर 2 जिरो है ओके तो अभी इसके बाद क्या है वह देखते हम इसके बाद है similarly percentage decrease in price would imply finding actual decrease followed by its subtraction from the original price तो अभी इसमें हमने क्या किया था 34,000 प्लस 6800 किया था प्लस किया था क्योंकि अंदर increase लिखा था right increase अंदर लिखा हुआ है right increase लिखा था इसलिए हमने क्या क्या प्लस किया लेकिन जब decrease लिखा हो तो क्या करेंगे हम decrease लिखा हो तो क्या करेंगे माइनस करेंगे suppose in order to increase in itself the price of scooter was decreased by 5% then let us find the price of scooter तो price of scooter 34,000 है और reduction और 5% reduction बोला है तो 5% करेंगे और answer जो आएगा उसको minus करेंगे राइट यहां पर answer क्या रहा है 1700 आ रहा है तो 700 माइनस किया तो 323 00 मिला हम तो इसकी हम method करते है 5% of 34,000 तो 5% of 34,000 यह करेंगे हम तो 5 into 34,000 by 100 राइट 00 काट हो जाएगा तो 34,500 कितना होगा 170 और एक 0 अभी decrease हुआ तो उसकी जो price होगी decrease होने के बाद तो 1700 माइनस करेंगे वो हमें answer मिलेगा तो कितना है गा answer 003 यह 3 तो 2 हो जाएगा इतर और 32,300 यह answer आएगा राइट चेक कर लेते हैं 32,300 है finding discounts discount is reduction given on mark price of the article कोई भी article है उसके उपर उसके price लिखी होती है और उसके उपर जो कम भाव करके देता है दुकानदार उसको हम बोलते है discount this is generally given to attract customer to buy goods or to promote sales of goods right तो कोई भी जगा अगर discount लिखा है तो सब दोड़के लेने जाते है right you can find the discount by subtracting its sell price from its mark price to sell price minus mark price minus sell price करेंगे तो क्या मिलेगा हमें discount मिलेगा right then example number three कर रहे एन आइटम एन आइटम मार्क एट रुपीज 840 is sold for rupees 714 right लिखा था सपी पाइस प्राइस के अरीव 840 थी right और कितने मिलेग गई 714 तो जो कम प्राइस है वो उस्ता इस्काउं रहा right what is the discount and discount percent the discount is equal to MP minus SP so 840 minus 714 करेंगे हम तो 126 हाय रहा the since discount is on mark price we will have to use mark price as the base थे आपर रहन निखेंगे discount is equal to discount मार्क प्राइज में से माइनस करेंगे तो कितना आता है 126 आता है ओके तो 126 क्या मार्क प्राइज 840 तो उसके उपर अगर दिसकाउंट 126 आया तो 100 पर हाओ अच तो पहले हमने 840 माइनस 714 किया राइट 840 माइनस 714 तो आया 126 राइट यह हमें डिसकाउंट मिला राइट यह मार्क प्राइज है और यह क्या थी शेलिंग प्राइज तो डिसकाउंट परसंट अगर फाइंड करना है तो मार्क प्राइस एंड डिसकाउंट तो 840 मार्क प्राइस है तो डिसकाउंट कितना 126 राइट तो 100 पर हो मच तो यह क्रॉस मल्टिप्ला होगा तो 100 इंटू 126 बाई 840 यह दोनों कट होगे जेधे 00 कट 84 216 21 4 जा 23 जा एंड 2 25 जा तो 15% डिसकाउंट मिला राइट डिसकाउंट हमेंशा 100 पर होता है okay 15% discount मिलेगा right you can also find discount when discount percent is given discount percent अगर दिये गए तो discount हम find कर सकते है then example number 4 the list price of a frog is 220 discount of 20 percent is announced what is the amount of discount on it and its sell price right तो 220 है और 20% दिया है तो discount find करेंगे 20% of 220 right तो 20 into 220 by 100 00 cut यह मिलेगा मैं discount तो 44 रूपीज discount मिलेगा तो mark price minus selling price is equal to discount इसके उपर से हम लिख सकते हैं mark price minus discount is equal to selling price हमें मिलेगी mark price कितने 220 right यहां पर mark price minus discount is equal to SP 220 minus 44 right तो 10 minus 4 6 11 minus 4 तो 7 and 1 176 selling price होगी okay तो यहां पर आ गया यहां पर दो method बताईए तो हमने एक method सीख लिए इसके बाद हम next video में try this करेंगे okay कर दो करेंगे okay